हलो फ्रेंड्स मैसेल नदीम तीम केमेस्ट्री आज हम लोग डिसक्स करेंगे फिजिकल केमेस्ट्री के पार्ट केमिकल एकिलिग्रियुम एन अनेकिलिग्रियुम डी सीम नंबर थर्टी एट फिर्स्ट क्वेस्टेन में देखो अब वैसल कंटेंड 11,000 एट 11,000 कलमीन सीओ टू विजब प्रेशर ऑफ पॉइंट फाइट मस्वेर संसी ओट इस कनवर्डेट निस यो बाइडिशन ऑफ ग्रफाइट तो रियक्शन देखो लिखना पड़ेगा पहले सी ओ टू गैस हो गया और सी ग्रिफाइट सॉलिड होता है यह देदेगा क्या टू सी ओ गैस अब इनिशेली यह कितने पर था पॉइंट फाइफ पर था तो इसमें से निकला कितना होगा माइनस एक्स इसको छोड़ी दो इधर कितना आएगा टू एक्स अब टोटल प्रेशर एड़ इक्विलिबिरियम इनके सम के एक्कोल होगा सम करोगे तो कितना आएगा और एक्विलिबिरियम पर टोटल प्रेशर कितना दिया है पॉइंट एट तो एक्स की वेलू कितनी आगई पॉइंट थिए ठीक है पूछा क्या है वैसे एक्विलिबिरियम कॉंस्टेंट के एक्कोल टो क्या लेख सकते हैं पार्षल प्रेशर ऑफ सीयो का स्कुर पॉइंट थी निकाल लिए यहां से तो डिवाइड वाइड कितना आएगा पॉइंट है यह हो गया है नेक्स्ट इन दे रेक्षिन ओफ टू एबी थ्री एटू डेल्टा इस पॉजिटिव एंडो थर्मिक हो गया तो फॉर्मेशन ओव एबी थ्री विल बी फेवर्ट बाई अब देखो यह एंडो थर्मिक है तो टेंपरेचर क्या चाहिए हाई डेल्टा एंजी निकाल लेते हैं इसका डे अब भेज़ और प्रेशर क्या करना पड़ेगा हमें लोगा पड़ेगा क्या फोर्मेशन ओफ अचाफ फार मेशन ओफ यह दिया थarn section कि धर जाएगा बैक वोड्वेकॉर्ट के लिए क्या करना पलएगा in также थार्मिक है तो फिल बेक ऑगर आपड़ों करना है तो temperature क्या करणा पड़ेगा लो और प्रेशर किया करणा पड़ेगा हाई प्रेशर क्या क्या करना पड़ेगा इसका हाइए लो टेमपरेचर अंड है प्रेशर यह नेक्स्ट the value of equilibrium constant इसके लिए दिया हुआ इतना the equilibrium constant for this तो यह मा लेते हैं k दिया हुआ है इसको equal कर लो मा लेते हैं यह k- है तो देखो side पहले तो इधर no2 इसका तो यह 1 by तो पहले क्या हो गया k- और यहाँ पर आपको mole चाहिए 2 तो 2 से multiply करेगा तो square भी हो जाएगा तो k- equal to कितना आएगा 1 by root of k that is 1 by root of 100 that is 1 by 10 ठीक के डाइश आगे next for h2 hi a mole of 2 hi यह दे रहा है h2 plus i2 a mole है initially यह क्या रहे होंगे 00 a minus 2 x तो यह x आएगा यह x आएगा at equilibrium position 2 x mole of 2 x तो आई रहा है mole of h2 plus i2 मिलकर कितना हो गया 2 x what is the degree of dissociation degree of dissociation बदाएगा अलफा dissociated mole 2 x divided by ठीक है तो यह answer आएगा dissociated mole by initial moles yes ठीक है degree of dissociation next partial pressure of o2 तो देखो यह solid है यह solid है यह gas है अगर मैं इसका kp लिखूँ तो क्या आएगा partial pressure of o2 तो सीधे ही हो गया फिर तो यह partial pressure of o2 किसके बराबर हो गया kp बराबर ठीक है next NH4 NH4 HS solid break हुआ है NH3 gas plus H2S gas अब वोला initial pressure of ammonia यह तो दिया हुआ है 0 तो इनिशेल यह कितना रहा होगा 0 इसमें से कुछ dissociate होगा तो कितना आएगा यह 0.2 plus X यह आएगा X यह at equilibrium at equilibrium at equilibrium position total pressure इतना दिया हुआ है तो total pressure इनके सम के बराबर होगा 0.2 plus 2 X equal to 0.4 so 2 X equal to 0.2 so X equal to कितना आगया 0.1 yes रख लो तो यह हो गया 0.1 यह कितना हो गया 0.3 अब निकालना क्या इसका है calculate the KP KP कितना आजाएगा 0.3 into 0.1 0.03 0.03 पर ले यह अनसर होगा next KP by Casey will be equal to KP equal to क्या होता है KC RT power delta NG KP by Casey आपको निकालना है तो kp by kc हो गया rt power delta ng इसका देख लो 1-2, minus 1 आएगा ठीक है? या स्कोर के लिख सकते है 1 by rt kp by kc कितना आगया? 1 by rt next for the reaction जलो जी a b plus c है और d 2e है बोला है दोनों का degree of dissociation क्या है? तो अपन लिख सकते 1- अगर alpha लिखें यहाँ alpha आएगा, यहाँ पर alpha आएगा यहाँ 1- same alpha है ना? alpha degree of dissociation दोनों का same है तो यहाँ पर क्या हैगा? 2 alpha kp1 यह सब दिया हुआ है total pressure का ratio इसका माल लेते हैं, यह kp1 है, इसका kp2 है, इसका total pressure p1 है, इसका total pressure p2 तो देखो आपको याद होगा, kp1 equal to कैसे लिख सकते हैं पहले बाले का? alpha square divided by 1- alpha और इधर क्या आजाएगा? total pressure 1 plus alpha power कितना आजाएगा? इसका 1 kp2, यह p1 हो गया kp2 कितना आजाएगा? 2 alpha square, मतलब 4 alpha square divided by 1- alpha 1, p2 divided by 1 plus alpha power 1 solve कर लो इसका आजाएगा तो kp1 by kp2 कितना दिया है? 9 ratio 1 दिया हुआ है तो 9 by 1 equal to, देखो यह यह तो कट जाएगा, alpha alpha कट जाएगा तो क्या आजाएगा, देखो p1 by 4 p2 तो p1 by p2 कितना हैगा? तो p1 by p2 कितना हैगा? 36 by 1 36, 36 ratio 1 दिया है next the backward rate constant of reversible reaction is दिया हुआ है? and value of equilibrium constant तो k आप जानते हो, k equal to क्या होता है? k forward by k backward k दिया हुआ है, 1.5 और k backward दिया हुआ है तो k forward पूछ रहा होगा k f value of forward k backward 7.5 into 10 to the power minus k forward आजाएगा इसमें next k p of the following अच्छा केसी इसका दिया हुआ हो, तो आप जानते हो, k p equal to k c r t power delta n g k p निकालना है, केसी इसका कितना दिया है? 4 r t, r t के term में रख लिए जाए, t दिकेना दिया है आर तो उसी तरह से रहेगा, और temperature दिया हुआ है 527, तो 527 plus 273, यह हो गया 0, यह हो गया 0, यह हो गया 8, तो 800 हो गया, 800 power, delta n g, यह देखो, total 2 minus 1, 1 आ गया, ठीक है? अब ऐसा कोई कहीं दिख रहा है? अच्छा, ओके, ओके, के-पी देखो, इसका निकालना है, के-पी इसका निकालना है, इस reaction का के-पी निकालना है, जबकि हमने यह के-पी किसका निकाला है, इसका एक बार फिर से कर लेते हैं, इसको, एक बार फिर से कर लेते हैं, तो दोस्तों, इसका के-सी दिया हुआ है, बट के पी इसका पूछ रहा है तो सबसे पहले तो इसका केसी निकाल लेता हूं है इसको माल लेते हैं कोई केसी डैश माल लेते हैं ठीग है तो देखो केसी इक्वल टो किसी दिखना दिया है इसको एक्वल करो या आप ऐसे कर लेते हैं सीधा सीधा के सी डैशिक और। già गहां वंगैस कुछा गया ऊप्षाइण तो इसका हमें चुकी kp निकालना है, तो kp equal to, kc है 1 by 16, r तो रहने देते हैं, temperature है 800 degree centigrade power, delta ng की value कितनी है, 1, delta ng की value कितनी है, 1, तो अब इसको, सरी, delta ng की value कितनी है, minus of 2 minus 4, minus of 2, तो अब इसको क्या किया जाए, अब इसी की form में हमें इसको set करना पड़ेगा, ठीक है, तो एक काम करते हैं, इसको minus of 2 है, kp हमें निकालना है, kp इसका आगया, 1 by 16, this power this, तो अब इसको simplify करना है, बस, ठीक है, 800r, तो इसको कैसे कर लें, हाँ, तो यह होई गया ना, इसको, देखो, इसको ऐसे लिख लो, 800r divided by 4 power minus 2, yes, इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, इसको, 4, 2, 4, 4, 4, 16 नित होगा, ऐसे कर लो, इसको, yes, यह क्या जाएगा, इसको डिवाइड कर ले देखो, 16 into, r into 800r divided, उपावर कितना होगा, तो, हाँ, ऐसे लिख लो, इसको, इसको, इसको नीचे ले आओ, अब हम इसको क्या कर सकते हैं, देखो, इस वाले को, गलत होगा, अथा अधर कैलकुलेशन, अब इसको क्या लिख सकते हैं, 1 by 800r into 4, पावर 2, यह लिख सकते हैं, वोगे देखो, यह तो पावर में रहेगा, ही रहेगा, पावर 2, और 4, 4, 16, अब ऐसा वाला ओप्शन कहाँ चल रहा है, यह दो खोगा, यह वाला रहा है, ठीक है, next देखते हैं, ठीक है, इसका देखो, the figure यह सब हो गया, a, b, the equilibrium constant kc4, equilibrium per concentration क्या हो जाता है, constant, तो देखो, यह equation दिया हुआ है, अगर मैं इसका केसी लिखूँ तो यह आएगा, concentration b के पावर 2, divided by concentration of a, add equilibrium तो, equilibrium पर देखो, b का कितना है, 0.4 और a का कितना है, 0.1, तो यह हो जाएगा, 0.4 into 0.4, divided by 0.1, कट कुट लिया, यह वन पॉइंट कितना हैगा, 6, तो केसी क्या हैगा, greater than 1, yes, next, पी एच आप वाटर, पी एच आप वाटर, पी एच आप वाटर इस सेवन, इप वाटर इस हीटेट टू, अच्छा, इस पर है, तो देखो भई, आप आप देखो, जब एच प्लस बढ़ेगा, तो पक्का है कि ग्रेटर देन, 10 to the power minus 7, ये भी होगा, greater than 10 to the power minus 7, ये भी होगा, 70 पर, अब आप देखो, जब एच प्लस बढ़ेगा, तो पी एच क्या होगा, घट जाएगा, पी ओएच भी क्या होगा, घट जाएगा, ऐसा कुछ दिया है, पी एच विल डिक्रीज एं सलूशन, ये दो गलत है, पी एच पी एच विल रिमेन कॉंस्टेंट एच सेवन, पी एच विल डिक्रीज बड़ सॉलूशन भी निउट्र, ये सही है, पी एच डिक्रीज करेगा, पट रहेगा, तो निउट्रल ही न, क्योंकि जितना, एच प्लस है, उत नहीं क्या है, ओच माइनस है, नेक्स्ट, दिया हुआ है, relative strength, strength of 1 divided by strength of 2, root of क्या होता है, ka1 divided by ka2, strength का फार्मुला, रख लीजे इसमें आजाएगा answer, yes, चलो, नेक्स पर चलते हैं, when 10 to the power minus 8 mol HCl dissolve in this, the pH of solution, तो concentration कितना हो गया, HCl का, 10 to the power minus 8 divided by 1, concentration हो गया, 10 to the power minus 8 M, अब आप देखो, यह strong है, H plus B वैसे कितना आएगा, 10 to the power minus 8 M, बट इसका concentration देखो, बहुत ही कम है, तो water वाला भी आपको क्या करना पड़ेगा, consider करना पड़ेगा, भई, H plus total, यह कितना आएगा, 10 to the power minus 8 from HCl, plus 10 to the power minus 7 from HCl, अब from water, तो 10 to the power minus 7 common हो गया, into क्या आजाएगा, 1.1, pH इसका निकाल हो गया आएगा, कितना, 7 minus log 1.1, log 1.1 कितना होता, 0.004, यह हो जाएगा, 6.96, इतना आना चाहिए pH, तो pH क्या आएगा, भई, below 7 आजाएगा, below 7, next question, what volume of 1 molar sodium formate, इसका volume पुछा है, H-C-O-O-N-A, added to 50 ml formic acid form, देखो, acidic buffer है, ठीक है, pH दिया हुआ है, P-K-A भी दिया हुआ है, कोई दिक्कत नहीं है, तो pH का formula क्या होता है, P-K-A plus log salt का concentration divided by acid का concentration, माल लेते हैं, sodium formate का volume क्या है, V, ठीक है, ml में ही ले ले लेते हैं, इसको ml में ही लेते हैं, ठीक है, तो देखो, pH कितना दिया हुआ है, 4, P-K-A दिया हुआ है, 3.8, plus log, अब देखो, concentration रखना है, तो millimol पहले निकाल देते हैं, इसका, 1 into V, salt का, salt का, 1 into V in ml, divide by total volume, total volume कितना होगा, V plus 50, वाल दा, 50 plus V ml, यह salt का होगया, divided by, acid का millimol, 50 into 0.5, ठीक है, और divide by total, 50 plus V in ml, अब देखो, यह तो कट जाएगा, अब इधर minus कर लो, यह कितना आएगा, 3.8 minus होगा, तो कितना आएगा, 0.2, देखो, आ रहा है ना, आपने आप, 0.2 होगा, इधर, 0.2 equal to, V m, ml, और यह आजाएगा, 50 into 0.5, यह log में है, यह log में है, तो इसका, NT log देखो, लिखा हुगा, यहाँ पर 1.6, 1.6 equal to V in ml, divided by, 50 into 0.5, यह दोस्तों, V in ml आजाएगा, यहस, next, in a mixture of CS3, CO2, CS3, सुनने, the ratio of salt, increased by 10 fold, the pH of solution win, increased by, ratio increase करोगा, तो increase by, तो कुछ नहींगा, increase by 0 आजाएगा, ठीक है, क्योंकि देखो, कितना increase करेगा, देखो जाएगा, यह buffer है, तो पी एच इक्वल टू पी के ए प्लस या अच्छा टेन फोल्ड है ना एक मेरे एक बड़ रेश्यो टे अच्छ रेश्यो टेन फोल्ड है ओके देखते हैं तो सॉल्ट अपॉन एसी यह ऐसा कुछ था यह या इसको थोड़ा इस फॉर्म एक ताकि आसानी से कट जाए है एच प्लस माल लेते हैं वन यह क्या हो गया के ए प्लस इन्टू सॉरी इन्टू यह इसका लॉक के फॉर्म में नहीं ले रहा हूं ताकि थोड़ा सा सॉल्व करना इसी रहे ना एसीड अपॉन सॉल्ट हो ज होला है कि देखो रेशियो आप दिस एंड दिस इंक्रीज बाइट एन फॉल्ड तो उल्टा करेंगे तो कितना हो जाएगा वन बाइट टेण हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा पहले ये रेशियो कुछ था, अब रेशियो जो है, वो कह रहा है, salt upon acid पहले था, अब कह रहा है, salt upon acid जो है न, वो 10 times हो गया, dash का, s upon a, s upon a, तो a upon a dash upon s dash कितना हो जाएगा, a by 10s, अब रख दो यहाँ पे, तो a by कितना हो गया, 10s, इसको solve पर लो, ठीक है, तो ये कटकुट जाएगा यहाँ से, है, यह h plus 1, divided by h plus 2, equal to कितना आ गया, यह 10 चला गया, उपर, यह 10, अब इसका आप इसके साथ relation निकालो, तो h plus 2, equal to कितना आ जाएगा, h plus divided by 10, अब इन दोरों का pH का formula लगा के, equation pH उचा होगा, the pH of solution will increase by, तो pH का formula लगा के आप देख सबते हो, ठीक है, इसमें देखो, 3 reaction involved, involving, h3, p, o, 2 are given below, 3 reaction involving, h2, p, o, 4 minus are given below, ठीक है, in which of the following, in which of the above does h2, p, o, 4 minus act as an acid, ठीक है, मतलब अगर यह acid का काम किया है, तो बनेगा क्या, h plus दिया होगा, तो बनेगा क्या, h, p, o, 4 minus 2, अब ऐसा देखो, कहाँ पे है, यह आगया हमारा, नहीं, यह बला आगया, एक तो देखो, यह आगया, यह तो पक्का हो गया, इसमें भी दुखा थोड़ा, यहाँ पर, o, h minus है, ना, o, h minus अगर यहाँ पे है, तो, इसमें देखो, acid का काम यह नहीं किया है, अच्छा, h2, s, 4, and act as an acid, acid है, तो acid अगर है, तो वो क्या होगा, उसका, उसने h plus देना चाहिए, यहाँ तो देखो, h plus लिया हुगा है, इसमें तो काम नहीं बन रहा है, दूसरे वाले में देखते हैं, इस वाले में देखो, इसमें देखो, दिया है, इसने, देखो, कम हो गया कि नहीं, तो second तो आ रहा है, यहाँ पर तो ऐसा तो कुछ होई नहीं रहा है, यहाँ पर तो कुछ होई नहीं रहा है, तो कौन सांसर है, second answer, next देखते है, the ratio of dissociation constant of 2V acid, HA is B, दियावा, what molar concentration, we have to have same pH, dissociation constant, तो कोई नहीं, same pH, देखो, H plus equal to क्या होता है, root of Ka into C, यह H plus 1 होगया मालो, दोनों का, यह देखे, K1, दोनों का molar concentration ratio निकालना है, H plus 2, root of Ka2 into C2, pH same अगर है, तो दोनों concentration क्या है, H plus same, तो equal कर लो, तो क्या जाएगा, Ka1, C1, equal to क्या जाएगा, Ka2, C2, Ka1, Ka2 का ratio दिया हुआ है, आप से, Watt molar concentration of 2 weak acid, अलब C1 by C2 आप से पुछा जाएगा, बना लिजेगा, यह सीदे आगे, K1 by K2, या, ऐसे कर लो, C1 by C2, equal to क्या जाएगा, Ka2 by Ka, रख लीजिये, value आजाएगा, Next, which, which one is not a buffer, देखो, weak acid, उसी का salt है, यह तो buffer हो गया, weak base, उसी का salt है, यह buffer हो गया, weak base, उसी का salt है, यह buffer हो गया, अब यह देखो, गड़गड़ हो गया, ना, यह strong है, तो इसमें क्या होना चाहिए, weak base या weak acid, उसी का क्या होना चाहिए, salt, या conjugate acid, या conjugate base, यह तो strong acid हो गया, ना, काम खराब हो गया, तो यह buffer नहीं होगा, Next, for the reaction, A, B, सारे gas हैं, A gas plus B gas, A gas plus B, इसका देखो, A, B का दिया हुआ है, 25% dissociated है, तो 1 minus क्या हो गया, 0.25, यह भी कितना हैगा, 0.25, यह भी आगया, 0.25, 25% dissociated, KP आपको निकालना है, total pressure के term में बताना है, तो KP अपन लेख सकते हैं, 0.25 into 0.25, divided by 0.75, किधार आजाएगा, total pressure, 1.25 पावर के आएगा, अब क्या बोला है, therefore P is related, अभी सॉल करना पड़ेगा, solve कर लो इसको, ठीक है, KP का, P का relation, इससे बताना है, KP किसा, solve करीएगा, ठीक है, for the reaction, यह दिया हुआ है, if KC, अच्छा, KC दिया हुआ है, अब देखो, पहले तो KP, क्या होता है, KC, RT, पावर, डिल्टा, NG, NG कितना आएगा, 1-0.5, तो, minus 1 by 2 आ रहा है, अब हमें क्या रखना है, कि KP धर रखना, केसी बराबर करना है, तो इसको देखो, ऐसे लिख सकते हैं, पहले तो, केसी डिवाइड़ बाई, RT पावर हाफ, केसी इकुल टू क्या हो जाएगा, KP, RT पावर हाफ, X की वेलू कितनी है, हाफ आगे, X की वेलू हाफ आगे, Next, Conjugate Base, Conjugate Base का मतलब है, H उससे कम हो जाए, तो ऐसा कुन सा आएगा, Conjugate Base, ठीक है, पहले से H क्या हो जाए, कम आजाए उसमें, एक H कम करो, तो माइनस 2 आजाएगा, ठीक है, और तो कुछ नहीं है, चलो, Next, Out of which Amphiprotic species, Amphiprotic कौन सा होते हैं, जो H पलस दे भी सकते हैं, और ले भी सकते हैं, देखो तो, अब देखो यह नहीं होगा, देखो, पी ओ, यह H3PO2, H3PO3, H3PO3 का सॉल्ट है, H3PO3, मतलब यह OHE धर भी आएगा, अब 2- तो हो गया, मतलब 2 तो निकल चुके हैं, यह वाला तो निकलेगा नहीं, मतलब अब यह सिर्फ एक्सेप्ट कर सकता है, डोलेट तो कर नहीं सकता है, तो यह Mphiprotic नहीं होगा, इसके पास हैं नहीं, यह एक निकल चुका है, अब यह सिर्फ एक्सेप्ट कर सकता है, दे तो सकता नहीं है, यह भी Mphiprotic नहीं है, कार्बोनेट होता है, यह भी आएगा, आंसर कौन सा आएगा, 3 और 4, यह 3 और 5, यह वालग नहीं है, इस्ट्रक्चर बना के आप देख सकते हैं, pH प्लस पोच इक्वल टू, तो pH प्लस पोच इक्वल टू, तो 12 भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, इट डिपेंट सबान टेमपरेचर, जैसे अगर 25 है, तो pH प्लस पोच इक्वल टू कितना होता है, 14, 90 है तो pH प्लस पोच इक्वल टू कितना होता है, 12, तो अपने लोग बोल नहीं सकते हैं, कि 14 होगा, ने क्या होगा, इट डिपेंट सबान टेमपरेचर, नेक्स्ट, इफ आयनाइजेशन का, और K1, K2 सब दिया है, तो लिख लेते हैं इसका, H3PO4, ये ब्रेक हुआ, H++, H2PO4-1, ये K1 हो गया, अब इसी का K2, इसी को आगे बढ़ाओ, H2PO4-1, H++, HPO4-2, K2 हो गया, HPO4-2, ये जाएगा किसमे, H++, PO4-3, ये क्या हो गया, K3, अब आपको इसका देखो, निकालना है, टार्गेट एक्वेशन हमारे पास है, तो ये कैसे निकालेगे, अगर K equal to, अगर मैं इनको multiply कर दो, that is, K1 into K2, into K3, K1 लिखिए, K2 लिखिए, K3 लिखिए, multiply करोगे, कटेगा, कट के, यही वाला equation आएगा, K1, K2, K3 के वेलू आपको पता है, multiply करके देख लिएगा, ये answer आजाएगा, और target equation हमारा ये आना चीए, multiply करने पर, multiply कर मतलब, जिसे K1, तो this into this, divide by this, K1 लिखिए, ऐसे K2 लिखिए, K3 लिखिए, multiply करोगे, कट कर हमारा target equation ये वाला आएगा, multiply करने पर ही आएगा, तो equal करके, equal करोगे, multiply करोगे answer, next, for the acidic buffer, correct graph, तो आब जानते हो, pH equal to क्या होता है, Pka plus log, salt देखो दिया हुआ है न, salt upon acid, y equal to c plus mx, positive slope and intercept, positive slope and intercept, इया जाएगा, positive slope and intercept, सब positive होना चाहिए न, उपर salt, नीचे acid, उल्टा अगर दे दिया होता, तो गर बड़ो जाता, चलो जे, which buffer solution has maximum pH, तो maximum pH कब होता है, maximum pH, देख लो, सब acidic buffer ही है, इसका pH देखो कितना है, पर तो फार्मार देख लेते हैं, pH equal to Pka, plus log salt, ओवर ऐसी है, तोनों concentration same है, pH 4.74 आजाएगा, इसमें देखो, दोनों का concentration same है, again, pH, Pka के बराबर हो जाएगा, इस वाले को देखो, यह basic buffer है, पहले तो, basic buffer है, तो पहले तो देखो, दोस्तों आएगा, पोह, पोह आएगा, तो पोह equal to Pkb plus log salt upon base, तो पोह Pkb कितना है, 9.26, पोह है, तो pH कितना हैगा, 14 minus 9.26, 14 minus 9.26 कितना होता है, 4.74 होता है, तो all have, all solution है, pH 4.7, pH of solution obtained, on mixing this with, तो देखो, NH4 OH है, इसको mix कर दिया, HCl में, वैसे mix कर ओके, तो acid base reaction हो जाएगा, NH4 CL बन जाएगा, अब इसका देखो, कितना दिया हुआ है, NH4 millimol कितना दिया हुआ है, 20 into 0.1, 2, और इसका दिया है, 30 into 0.5, 0.05, तो कितना होगा, 30 into 0.05, कितना होता, 1.5, देखो, 150 into 10 to the power minus 2 आएगा, 1.5 आजाएगा, 1.5 millimol, यह limiting है, तो यह 1.5 होगा, यह 0 होगा, यह 0.5 होगा, basic buffer बन गया, तो पुछा किया वैसे, इसका pH पुछा हुगा है, तो पहले तो इसका निकालना पड़ेगा, P OH, P OH निकालना पड़ेगा, P KB कितना हैगा, यह ऐसा करते हैं, OH निकाल लेते हैं, पहले, OH, OH माइनस को कि, KB के बेलू दिया है, OH माइनस कंसेंट्रेशन, इक्वल टो, KB कितना दिया है, 2 इंटू 10 तु दिपावर, माइनस 5, बेस अपान साल्ट हो जाएगा, बेस है, मारे पास 0.5, और साल्ट है, 1.5, यह कितना हो जाएगा, 1 by 3, तो OH माइनस हो गया, 2 इंटू 10 तु दिपावर, माइनस 5, दिवाइड़ बाई 3, यह OH माइनस हो गया, ठीक है, अब देखो, तो H प्लस कितना होगा, आप जानते हो, H प्लस इंटू H माइनस, KW बराबर होता है, तो 10 तु दिपावर, माइनस 14, डिवाइड़ बाई, यह 3 उपर चला जाएगा, और यह कितना हो जाएगा, 2 इंटू 10 तु दिपावर, माइनस 5, सॉल्व करो इस वो, तो इधर आ गया, 1.5, या इसको 3 के फार्म में है, चलो रहने देते हैं, 3 बाई 2, और यह उपर जाएगा, तो इंटू 10 तु दिपावर, माइनस 9 बचेगा, H प्लस आ गया, तो pH का फर्मुला लगा लोगा, pH इक्वल तो 9 माइनस, लॉग और 3 माइनस, लॉग और 9 माइनस, क्या होगा, यह pH लगा होगे, तो क्या आएगा, माइनस, अच्छा माइनस भी तो है फर्मुले में, अड़े यार, माइनस लॉग और H प्लस, 3 बाई 2, इंटू 10 तु दिपावर, माइनस 9, तो 9 तो आ जाएगा इधर, माइनस यह है, और अब देखो इधर कर रहा हूँ, लॉग और 3, माइनस लॉग और 2, यह माइनस भाँर है, ठीक है, अब ऐसा मिला लो, तो 9 आना आना चाहिए, यह पॉजटिव में, यह पॉजटिव में आना चाहिए, यह माइनस माइनस प्लस, यह पॉजटिव में आना चाहिए, तो यह प्लस में हो गया लॉग 2 पॉजिटिव में है लॉग 3 नेगेटिव में है ठीक है पीस आफ सलुशन और सॉल्ट आफ स्ट्रॉंग बेस वीक इसिट का फार्मूला क्या होता है अब यह तो फार्मूला याद करना पड़ेगा 1 by 2 pkw ps equal to क्या होता है 1 by 2 pkw plus 1 by 2 pk a plus 1 by 2 log of c 1 by 2 common ले लो pkw pk a plus log c 1 by pkw pk a plus log c यह गा जाएगा यह वाला next ksp सभी का दिया हुगा है यह इतना सब हो गया if solution mx is added drop wise to the mixture of adding इतना मोल then the one which precipitate first then the one which precipitate first सीधी सी बात है जिसका ksp कम होगा उसका precipitation पहले होगा क्योंकि क्या है ना कि सबकी stoichiometry क्या है सेम तो निकालने ही जुरूरत नहीं है जिसका ksp कम इसका मलद उसकी solubility क्या है कम है और जिसकी solubility कम है इसका मतलब है कि प्रेसिबिटेशन उसका क्या होगा सबसे फास्ट होगा अब देख लो किसकी solubility सबसे कम है सबसे कम किसका है m1 यह आगया यह पार्ट कॉमन है सबकी stoichiometry कॉमन है तो कॉमन नहीं लगा के solub करने की जुरूत नहीं है सबका वो यह पार्ट कॉमन रहेगा यह वाला पार्ट कॉमन रहेगा ना तो सीधे केस्पी देख लोगा अब आपको याद होगा अब आपको याद होगा salt of weak acid weak base जो होता है वो उसका जो degree of hydrolysis है या pH है वो concentration पर डिपेंड नहीं करता है डायलूशन पर डिपेंड नहीं करता है तो जितना रहेगा उतने का उतने रहेगा next question the solubility of AGCl दिया हुआ है the solubility of AGCl in this common लगा लो केस्पी केस्पी इसका निकाल लेते है पहले तो solubility product दिया हो सरी solubility product दिया हुआ है तो solubility product लिखते हैं 4 into 10 to the power minus 10 माल लेते हैं AG की solubility क्या है S तो CL की solubility भी S होगी और देखों यहाँ से common आयन लगेगा 0.04 into 2 0.08 यह आगया अब देखो यह इस के रिस्टेट में तो खतम हो जाएगा कोई कि इस ट्रॉंग है तो एस solubility कितनी हो गई 4 into 10 to the power minus 10 divided by 8 into 10 to the power minus 2 तो यह हो जाएगा 1 by 2 into 10 to the power minus 8 यह 5 into 10 to the power minus 9 के आसपास आना चाहिए यह आजाएगा ओकिके next in the equilibrium 2 NH3 and 2 plus 3 H2 in the equilibrium 6 mole NH3 taken in 10 liter of class in the concentration चलो भई यह 6 mole है यह initially क्या रहा होगा 0 0 6 minus 2 X यह X से यह क्या है 3 X अब क्या रहा है कि if concentration of N2 at equilibrium is X चलो ठीक है X हो गया ना देन दे गन्सेंट्रेशन आफ एनस 3 at equilibrium ठीक है यह मोल आ गया NH3 के मोल कितने है 6 minus 2 X divided by 10 दिया होगा है 10 कर लो इसका solve आजाएगा यह हाएगा concentration of NH3 at equilibrium solve करोगी आंसर 1 more 0.1 mole of HCl is dissolved in distilled water volume within अच्छा देखो डाइलूट कितना क्या है infinite तक डाइलूट कर दिया तो infinite डाइलूट कर दिया है मतलब HCl उसमें रहेगा और क्या रहेगा water और यह very large amount very large है amount में तो इसके risk में अब इसका क्या हो tending to neglect हो जाएगा भाई अगर आपने HCl कोई बहुत बड़े distilled का तलाब है कोई बहुत बड़ा उसमें डाल दिया कितना डाल दिया 0.1 more उस तलाब का pH क्या होगा 7 ही रहेगा या नीटरल ही अल्मोस्ट नीटरल ही रहेगा अंसर कितना हो जाएगा pH is approximately 7 the solubility of Fe OH thrice would be maximum यह देखो base है ठीक है अगर कोई चीज react उसे कर जारे इसका मदद solubility उसमें ज्यादा है पहले दो देखते हैं कि यह तो नहीं होगा यह base यह base होगा solubility maximum यह acid है यह भी acid है अब acid ज्यादा कौन सा है देखो इसमें H plus कितना मिलेगा हमें 0.1 और इसमें H plus कितना मिलेगा 0.2 तो solubility इसमें ज्यादा है निकाल लो kp equal to kp equal to kya होगा kc rt power 1 kp equal to kc kp equal to kc मतलब इसको kc लिख सकता हूँ kp equal to kc इधर तो हो गया 1 equal to r t तो t equal to कितना हो जाएगा 1 by r 1 by r करके आप solve 1 r की value रोख लो 0.082 answer आजाएगा मुझे लगता है कि किसी गास पास आना चाहिए इतना तो नहीं होने वाला है इंदर reaction ये हो गया बही चलो ये solid है solid है gas है ये दोको endothermik है partial pressure of O2 depends on अब देको solid को change चुज़ करो कोई फरक तो पढ़ने वाला नहीं है increase in temperature ये हो सकता है increase in mass और देखो गई temperature increase करोगे endothermik का reaction जाएगा forward ये ज्यादा बनेगा partial pressure कहा लिखा है pressure of O2 increase in temperature क्योंकि temperature increase करोगे KP लिखोगे तो क्या आएगा partial pressure temperature increase करोगे तो ये भी increase करेगा ये भी increase करेगा और वैसे भी समझ सकते हैं कि degree of dissociation भी तो बढ़ेगा न क्योंकि 2 mole and 6 mole चलो इसको बनाना पढ़ेगा 2 mole 6 mole close vessel N2 converted ये reaction दिया हुआ N2 plus 3H2 gives 2NH3 अब देखो इसमें है 6 2 moles of N2 ये 2 था और ये कितना है 6 ये हो गया 0 तो 2 minus X 6 minus 3 ये आगया 2X अब बोला है 50% N2 निकल लिया तो 2 का 50% का मंदब कितना हो गया 1 तो बचा क्या है यहां पर 1 यहां कितना बचा X की वेलू बना चुकी ये 3 हो गया यहां पर कितना हो गया ये equilibrium पर आगया volume इसका 1 liter 1 liter दिया हुआ है केसी हमें निकालना है तो केसी कितना है अब वालियूम से तो कोई फरक पढ़ने वाला नहीं है volume 1 liter है तो 2 दी पावर 2 4 हो गया divided by 1 हो गया into 3 दी पावर 3 कितना हो गया 27 so 4 by 27 ऐसा कुछ है in a system solid gas gas तो देखो इसका अगर मैं केसी लिखता हूँ तो B का concentration power 2 C का concentration power 3 अब क्या कह रहा है if concentration of C at equilibrium increase by factor 2 तो concentration change करने से केसी पे तो कोई फरक नहीं पढ़ेगा केसी तो केसी रहेगा और C का concentration B का देखते हैं मा लेते हैं यह B dash हो गया B dash power 2 और C का उसने क्या किया है increase by factor 2 2 C power कितना हो गया 3 solve कर लोगे यहां से यह तो cut जाएगा ठीक है B dash की value B के term में आएगी यहां से C से C cut जाएगा तो B dash की value B के term में आएगी ठीक है अब जो भी आएगी आप यहापे solve कर सकते हैं आराम से For the reaction H2 plus I2 equilibrium constant दिया हुआ है 0.5 mole each of I2 added to the system the value of equilibrium constant अरे equilibrium temperature तो constant है temperature तो constant है तो mole change करो constant change करो volume change करो pressure change करो कोई फरक नहीं पड़ेगा ठीक है तो answer कितना आएगा 50 आएगा next 40 41 the dissociation constant of 2 acid यह दिया हुआ है the relative strength again S1 by S2 equal to root of K A1 divided by K A2 ठीक है जादो रख लेना इसमे rate constant यह देखो यह सब rate constant of forward and backward तो K कितना आएगा K F by K P rate constant of forward दिया है 50 और rate constant of backward कितना दिया है 100 यह कितना आएगा 0.5 मालदब K जो है ना वो लेस दिन पहले तो 1 है K equilibrium K equilibrium less than 1 ले वाई है यह आगया और K equilibrium less than equilibrium पर delta G क्या होता है 0 और delta G not equal to क्या होता है minus 2.303 and R T log of K yes R T log of K अब K की वेलू क्या है less than 1 तो यह क्या आजाएगा positive एकल मिला के answer कौन सा होगा third answer ठीक है next the dissociation constant of substituted benzoic acid the pH of 0.1m solution of sodium salt benzoic acid का sodium salt है C O N A salt hydrolysis लग जाएगा तो pH equal to क्या होता है 7 plus 1 by 2 PKA PKA कितना हो जाएगा इसका 4 yes plus 1 by 2 log of C कितना है 10 to the power minus 2 solve करिएगा answer ठीक है with increase in temperature ionic product of water increase कर जाएगा क्योंको देखो पहले 25 पर minus 10 to the power minus 7 H plus 10 to the power minus 7 OH minus तो ionic product of water KW कितना था 10 to the power minus 14 अच्छा ionic product decrease कर जाएगा temperature increase करोगे जैसे मैं एक्जाम्पल लिया था एक यह 25 degree centigrade 90 degree centigrade पर यह कितना हो जाता है 10 to the power minus 6 10 to the power minus 6 अब के डबलू कितना हो जाएगा 10 to the power minus 6 increase कर जाएगा ना आइनिक प्रोड़क्ट आफ वाटर क्या कर जाएगा increase कर जाएगा on increasing the temperature एक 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 एक्जाम्पल से कर सकते हैं पीछा तो फालिंग not a conjugate acid base pair conjugate acid base pair में एक हेच का फरक होना चाहिए तो देखो इसमें एक ही हेच का फरक है पहले तो यह होई नहीं सकता यह ही possible नहीं है अच्छा और देख लेते हैं H2PO4 एक हेच का फरक है H2PO4 not a conjugate acid base pair वैसे देखो यहाँ पर भी 2 का फरक है 2 का फरक आ रहा है यहाँ पर कितने का फरक आ रहा है एक का फरक आ रहा है यह तो possible है यह possible है यह possible नहीं है ठीक है यह वाला possibility नहीं है वैसे देखा जाए तो technically इसमें भी थोड़ा दिक्कत है because यह H plus दे नहीं सकता, ना, P, H3, P, O, 3, H3, P, O, 3, में दो ही तो H होते हैं, दो ही तो H होते हैं, तो यह तो H होते हैं, तो यह तीसरा कैसे दे सकता है, ना, बट, question के according अब जैसा option दिया है किसी तरह से, वैसे तो इसमें एक एक का फरक होना चाहिए था conjugate acid base pair में जब कि यहाँ भी कितने का फरक है दो का यह possible तो नहीं है इस वाले में वैसे देखा जाए तो थोड़ा टेक्निकली सही नहीं है क्योंकि यह H plus maximum कितना दे सकता है 2, but question के वैसे देखा जाया तो अब नहीं बोल सकते अब इसमें बेस्ट आंसर तो ही चला जाएगा The precipitate of this आप पता है आइनिक प्रोड़क्ट अगर is obtained आइनिक प्रोड़क्ट के स्पी से ज़्यादा होना चाहिए निकालने तरीका तो वही होगा आइनिक प्रोड़क्ट अगर लिखें AG2 CRO4 का AG प्लस का क्या आएगा square into CRO4 minus 2 equal volume है तो देखो इसका आप जैसे मालो एक करके दिखा जाते है 10 to the power minus 5 into V divided by total volume 2V का क्या आएगा square AG यह आजाएगा 10 to the power minus 3 into V divided by 2V यह V से V गया यह V से V गया अब यह कितना आ रहा है 10 to the power minus 10 divided by 4 into 10 to the power minus 3 यह आ रहा है 1 by 4 into 10 to the power minus 13 यह आजाएगा 0.25 into 10 to the power minus 13 that is 25 into 10 to the power minus 15 यह आएणिक प्रोड़क्ट आया है जबकि केस पी जादा है कि नहीं जादा है आएणिक प्रोड़क्ट पहला वाला नहीं हो सकता है अब एक बार कोई देख लेते हैं दूसरा यह वाला देख लेते हैं चलो 10 to the power minus 5 into V divided by 2V का square 10 to the power minus 2 into V divided by 2V यह देख थोड़ा यहाँ पे है यह भी गलत लिख दिया हमें यह 4 हो जाएगा 4 into यह 2 भी है यह हो जाएगा 8 चलो खहर देख लेते हैं भी यह देखो कितना आ रहा है वैसे तो 10 V से V तो सब गाइब है 10 to the power minus 10 into 10 to the power minus 2 divided by 4 into 2 8 यह कितना आ रहा है 10 to the power minus 12 10 to the power minus 12 into 1 by 8 1 by 8 तो यह भी मुझे लगता है कि possibility इसकी भी बहुत ही कम ही है इस वाले को एक बार चेक करते हैं 10 to the power minus 4 into V divided by 2 V का square into 10 to the power minus 4 into V divided by 2 अब यह 8 और यह 12 बार आ रहा है ना यह कितना रहा है 10 to the power minus 12 divided by 2 to 4 divided by 8 यह आएगा अब कुल मिला के solve तो देखो करना ही बड़ेगा ना solve करके देख लिएगा सीधीस बात यह है अब calculation करनी बड़ेगी कि कि किसका ionic product KSP से ज़्याद आ रहा है जिसका ionic product KSP से ज़्याद होगा बस सीधीस बात यह है कि उसका प्रेशिप्टेशन होगा अधर्वाइज नहीं होगा ठीक है इक्वल वाल्यूम दिया है तो मिली मोल डिवाइड पर क्योंके कंसेंट्रेशन चेंज होगा मिलाओगे जब तो ना तो वी बाकी समझा दिया आपको ना इसे में बैस कैल्कुलेशन पाड़ आपको कर लेगा क्लोज है बड़ा आंसर इसलिए थोड़ा कैल्कुलेशन करना पड़ेगा इस वाले में देखो केपी इक्वल टू केसी आर्टी पावर डिल्टा एंजी अब हमें ये लाना क्या है केपी बाई केसी और वन बाई आर्टी भी लाना है ठीक है पहले ते दर केपी बाई केसी करते हैं केपी बाई केसी इक्वल टू आर्टी पावर डिल्टा एन जी तो इसको ऐसे लिख सकते हैं लॉग आफ के पी बाई के सी इक्वल टू लॉग आफ आर टी पावर डिल्टा एन जी ठीक अब ये डिवाइड में देखो पहले तो आर टी इसका मतलब है हमें क्या करना पढ़ेगा ये माइनस में हमारा आना चाहिए ठीक है ये माइनस में आना चाहिए हमारा जब माइनस में रहेगा तो ये नीचे जाएगा और फिर टोटल लाग इधर माइनस तो माइनस में कौन सा आएगा ये तो देखो आगया टू माइनस में ये नहीं हो सकता ये भी positive में है, देखो ये negative में आ रहा है, और तो नहीं आ रहा है ना? True, हमें चाहिए log of kp by kc, kc by kp ची ये पहले है तो, अब यार, अटाओ इसको, चलो गई, देखो कोई नहीं, यहां तक हो गया, so kc by kp, kc by kp क्या हो जाएगा, 1 by rt power delta ng, kc by kp लिखा हुआ है, तो फुल मिला के हमें delta ng क्या ची ये positive, log लोगे इधर minus, positive किसमें किसमें आ रहा है, positive देखो इसमें आ रहा है, और इसमें आ रहा है, इसमें 0 इसमें negative है, a और b answer to, kya हो गया, next, the equilibrium constant for the reaction is k, ठीक है, and the reaction for the particular, तो देखो k by q कितना दिया है, 0.33, ठीक है, तो k, q जो होगा, वो greater than k है कि नहीं है, करके देख लो, q equal to क्या आएगा, k by 0.33, yes, 0.33, अब 0.33 से divide करोगा, तो q क्या आएगा, जदे ही आएगा, नहीं, 100 by, 100 k divided by 33, 100 k divided by 33, तो एक से तो जदे ही आएगा, ठीक है, अब तो q greater than k है, तो reaction कि दर जाएगा, backboard, 100 k divided by 33, yes, तो 1 से तो जदे ही आएगा, तो reaction कि दर जाएगा, q क्यों क्या होता है, q अगर equal to, q होता है, equilibrium greater than k backward, less होगा, तो क्या होगा, forward, अब इसमें करना क्या है, the reaction mixture will equilibrate to form more, यह तो नहीं हो पाएगा, the reaction mixture will equilibrate to form more product species, the reaction, अच्छा, the reaction, backward जा रहा है, the equilibrium ratio of reactant to product concentration will be 3, equilibrium concentration of, इसमें क्या हो जाएगा, the reaction mixture will equilibrate to form more reactant species, reaction कि धर जा रहा है, backward side, तो reactant तो जादे ही होगा, ना, next, okay, for the reaction, यह हो गया, at equilibrium, the partial pressure सभी का दिया हुगा है, तो इससा KP निकाल लेता है, परले तो, partial pressure of C, 0.3, divided by, partial pressure of A and partial pressure of B, 0.15, into 0.1, यह चलो, कट लिया, यह कितना आ गया, 3 by 1.5, 3 by, यह 10 to the power कितना हो गया, minus 2, यह हो जाएगा, 100 by 5, 100 by 5, 100 by 5, 0.3, divided by 0.15, divided by 0.1, 0.15, divided by 0.1, 0.15, divided by 0.1, यह KP आ गया, अच्छा, चलो, if the capacity of reaction vessel reduce, the equilibrium ratio, the partial pressure of A and become twice, what is the, अच्छ, ठीक है, चलो, ठीक है, यह KP आ गया हमारा, यह, अब आप देखो, अब वो कह रहा है, वापस से लिख लेते हैं, A plus B, C, अब कह रहा है, if the capacity of reaction vessel reduce, the equilibrium ratio, in the new situation, the partial pressure of A and B becomes twice, what is the partial pressure of C, equilibrium पर, तो देखो, reduce करोगे, चाहे कुछ रो, KP तो सहीं मिराएगा, तो 100 by 5 तो same रहेगा, अब देखो, कह रहा है कि the, in the new situation, the partial pressure of A and B becomes twice, पहले का double है, लेकि तो C अब एको निकालना है, चलो भई, partial pressure of C निकालना है, divide by, A और B पहले का क्या हो गया है, double, पहले A कितना था, point, तो यह कितना हो जाएगा, 15.5 into 2 हो गया, into, और, the, in the new situation, the partial pressure A and B becomes twice, तो पहले का B कितना था, point, 1, तो point, 1 into कितना हो गया, question के according, केपी तो same ही रहेगा, क्योंकि केपी इस temperature बिडिवेंट करता है, temperature तो constant ही है, तो हम partial pressure of C in new equilibrium निकाल सकते हैं, निकल जाएगा, next, the dissociation constant of NH4, क्या सब दिया हुआ है, hydrolysis constant, के एच इक्वल तो क्या होता है, के ड़ू अपान के, B, yes, तो dissociation constant दिया हुआ है, hydrolysis constant 10 to the power minus 14 divided by 1.8 into 10 to the power minus 5, तो अल कर लिजी अंसरा है, कि हैच hydrolysis constant, next, 0.005, पह इतना है, percentage degree of dissociation, तो आप जानते हो, H plus equal to क्या होता है, root of K A into C, ठीक है, और ये क्या है, C alpha होता है, equal to root of K A into C, yes, pH दिया हुआ है, इसको देखो ऐसे कल लेते हैं, इसको लगकरने ही जूरूद नहीं है, H plus क्या होता है, C alpha, और pH दिया है 5, मलदब H plus कितना दिया है, 10 to the power minus 5, तो alpha equal to कितना हो गया, 10 to the power minus 5 divided by C, C दिया है, 0.005, ये alpha आ गया, और percentage में पुछा है, percentage में पुछा है, तो multiply by कितना हो गया, ठीक है, consider the following solutions of equal concentration, a buffer solution can be obtained by equal volume, ठीक है, तो देखो, क्या-क्या हो सकता है, consider the following solution of equal concentration, a buffer solution can be obtained by equal volume, तो buffer क्या होता है, B, K, C, R, O, C का, ये तो B, D बना सकता है, और A, C भी बना सकता है, ठीक है, A, C बना सकता है, और B, D बना सकता है, अब देखते हैं, C और D, हाँ, C, D भी बना सकता है, C, D भी बना सकता है, क्योंकि C D आपस में जब बनाएंगे देखो C H 3 C O H और यह आजाएगा क्या N H 4 O H equal concentration और volume है तो इधर तो 0 0 हो जाएगा इधर क्या बचेगा C H 3 C O O N H 4 C into V अब आप जानते हो इट इस the salt of weak acid and weak base, can act as a buffer क्योंकि दोनों पार्ट है नहीं आप देखो negative यह और positive तो all of these will answer all of these next which of the following is incorrect regarding equilibrium state, अब equilibrium में delta G तो 0 ही होता है, सही है the reaction cease नहीं होता है, dynamic आप जानते है, equilibrium constant independent of an initial concentration equilibrium constant तो ठीक है independent catalyst have no effect on equilibrium state, यह भी सही है equilibrium constant is independent upon the, there is a reaction incorrect बुचा है, यह सही है concentration में dependent नहीं करता catalyst have no effect on equilibrium equilibrium state तो ऐसे ही रहेगा यह सही है, not बुचा है incorrect, incorrect तो यह वाल होगे ना, second reaction cease at equilibrium, cease नहीं होता है it is dynamic, चलता रहता है but rate of forward equal to the rate of backward reaction इसका a plus 2b gives 2c plus d 1.1 mol यह है और 2.2 यह हो गया चलो जी, यह 0, 0 1.1 minus x 2.2 minus 2x, यह होगा 2x, यह होगा x अब at equilibrium 0.2 mol of c of 10 बलब 2x की value कितनी है? 0.2, तो x की value कितनी है? 0.1, so it is 0.1 it is 0.2 0.2 निकाल दो, इसमें से यह कितना आएगा? 2, 0.2 निकाल दो 1.1, 0.2 इसमें से minus कर दो तो कितना आजाएगा? 0.9 आजाएगा ना? ठीक है? तो यह आगया कितना? 0.9 इस सब आगया और 1 liter flask के कोई फरक वैसे भी नहीं पढ़ने वाला केसी आपसे पूछ रहा है तो केसी इक्वल टू कितना आजाएगा? 0.1 into 0.2 का square divided by 0.9 into 2 का square 2 का square solve करिया answer आजाएगा calculation एक बार देख लेंगा अब देख लेंगा अब देख लेंगा इब देख लो A plus B C plus D A and B are if the concentration of equilibrium if the concentration of A and B are equal at equilibrium चलो ठीक है and the concentration of D will be twice of A what will be the equilibrium constant of the कोई बात नहीं ठीक है तो देखो केसी लिखोगे तो क्या आएगा? into D divided by A into B अब क्या बोला है? देखो if the concentration of A, B are equal ये और ये तो बराबर है तो अपन लिख सकते हैं C into D अगर ये बराबर है तो मालो आगया क्या? D will twice of A A का स्क्वाइर आगया है बराबर है अब आगे क्या बोला है? D will be the twice of A D twice of A है तो C हो गया D to A हो गया divided by A का क्या हो गया? स्क्वाइर अब देखो आप equation क्या कह रहा है? अगर D to A है तो ये भी कितना होगा? 2 A ही होगा ये भी कितना होगा? 2 A होगा तो C भी क्या हो जाएगा? 2 A into 2 A divided by A का स्क्वाइर A, A, A कट जाएगा answer या जाएगा केसी क्या जाएगी? 4 For the reaction 2 N O B R 2 N O plus B R 2 अब कह रहा है कि if partial pressure of B R 2 देखो B R 2 at equilibrium पर P by 9 है तो आपन बोल सकते हैं कि ये कितना होगा? 2 P by 9 इसका equilibrium पर P dash माल लेते हैं total pressure दिया हुआ है P तो आपन कह सकते हैं इनका sum P के equal होगा तो P dash plus 2 अच्छे ये add करो दो इसको एक बार कितना हैगा? 2 P by 9 plus P by 9 3 P by 9 3 P by 9 का मतलब क्या होगा? P by 3 ये मिला कर कितना होगा? 3 P by 9 तो क्या हो जाएगा? ये P by 3 add गरो इसको तो P dash plus P by 3 equal to P तो P dash कितना हो जाएगा? P minus P by 3 3 तो कितना हो जाएगा? 3 minus ये 2 P by 3 ये P dash हो गया P dash की वेलो कितनी आ गई है? 2 P by 3 अब करना क्या है? K P by P निकालना है तो K P पहले इसका लिख लेते हैं तो K P कितना हैगा? इसका देखो P by 9 into 2 P by 9 का whole square 2 P by 9 का whole square divided by इसका कितना है? 2 P by 3 2 P by 3 का whole square तो देखो ये P square P square कटेगा 1 P तो पक्का बजेगा तो solve करके K P by P ये solve करके आपने निकाल लेना है ठीक है? अल्मूस 81 के असपास आना चाहिए ठीक है? given एक given दिया हुआ है ये दे दिया दिन दे एक्किलिब्रियम constant for अब relation निकालना है इसके बराबर कर दो सब को तो माल लेते हैं ये K 1 है ये K 2 है ये K 3 है अब देखो पहला वाला 2 ही है ये देखो इसका just ये opposite है कि नहीं है तो K equilibrium equal to 1 by K 1 1 by K 1 opposite है ये दूसरा K equilibrium equal to अब दूसरा वाला देखो दूसरा वाला side तो चलो सही है but is stoichiometry में इसमें 2 का multiply करना पड़े K 2 का square K equilibrium equal to K 3 का देखते है K 3 का side भी पल्टी मारना पड़ेगा मद्दा 1 by K 3 और इसका stoichiometry भी देखो set करना multiply करोगे power में कितना चला जाएगा तो सभी का आंसर K 1 equal to 1 by K equilibrium K 2 equal to root of K equilibrium K 3 equal to 1 by K equilibrium का root K equilibrium दिया हुआ है सब का निकाल ला ली ठीक है What will be the pH of solution form by mixing HCl और NaOH तो इसमें क्या करना है इसमें सीधे कर दो M1 V1 एक B से X Acid है minus of M2 V2 equal to M final V5 तो यह हो गया कितना जादा कौन सा है 45 into 10 यह 4.5 होगा और यह कितना होगा 4 तो यह जादा है न तो यह हो गया 4.5 और minus कितना हो गया 40 into 1 4 होगा equal to M final और V final कितना हो जाएगा 10 और 40, 50 यह कितना हो गया 0.5 divided by 50 equal to M final अब दो को बेस जादा है तो यहाँ से क्या निकलेगा 10 to the power यह 10 हो गया यह 10 to the power minus 1 हो गया यह कट जाएगा यह उपर जाएगा M final कितना आ रहा है 10 to the power minus 2 तो पहले तो निकालना पड़ेगा इसका पह यह 2 हो गया तो पह कितना आ जाएगा 12 12 पह आ जाएगा next select the incorrect relation यह वो के अच्छ चलो जी तो के एच इकल टू क्या होता है incorrect अच्छा incorrect के एच इकल टू हम जानते है के ड़लू बाई के अबी होता है के एच के ड़लू बाई के भी भी होता है के एच के ड़लू बाई के एंटू के बी भी होता है अब दिखते हैं गड़बड कौन सा है यह सही है यह से यह ही गलत है ठीक है select the incorrect था ना incorrect ही बताना which of the following mixture can act as a buffer तो देखो इसमें पहला वाला c s 3 c o o n a plus h c l यह क्या बनाएगा c s 3 c o o h अब यह 1 है यह कितना है 2 यह कितना है 1 यह 0, यह 1, यह 0, यह 1 यह पहला वाला ही क्या हो गया पहला वाला तो बफर है चलो दूसरा वाला भी देख लेते हैं c s 3 c o o h plus n o h यह बनाएगा c s 3 c o o n 2 ratio 1 है यह 2 है, यह 1 है, यह 0 limiting यह होगा, यह 0, यह 1 यह भी बफर बना दिया यह भी उसी तरह सा आजाएगा all of these answers, ठीक है ठीक है ठीक है दोस्तों यह था आपना discussion dcm 38 बिल्कुल basic से paper था score इसमें आपका बहुत ज्यादा आना चीए yes और आया भी होगा एक-दो जगा कुछ जैसे ncrt में बैक साई में calculation कुछ दिया हुआ है उसको विध्यार में रखते विए कुछ question में उतनी भी ज्यादा calculation नहीं थी थोड़ा मतलब 2-4 step करना पड़ेगा क्योंकि क्या पताओ भात दब कर भी इनिस्याटिव बड़े वही रेक्शन उठाक डाल देते हैं तो उसमें calculation होती हैं ठीक है पाकितों काफी scoring पे पर हैं ठीक है मिलते हैं next time thank you very much झाल झाल